Well, dear students, myself Doctor Ashish Garg, Associate Professor in Chemistry, Seth R N RUIA Government College, Ramgarh Shekhawati, District Sikar, Rajasthan. बच्चों, B Sc Part 3 में फर्स्ट पेपर अकार्बनिक रसायन में हमने टॉपिक स्टार्ट किया हुआ है soft and hard acids and bases. ये बच्चों आज के सेशन में this is the ninth lecture, हम नौवां भाग पार्ट इसका मैं डिस्कस करूंगा। और अभी तक एट पार्ट्स में हमने अलग-अलग तरीके से ये देखा कि किस तरह से हार्ड एसिड हार्ड बेस के साथ, सॉफ्ट एसिड सॉफ्ट बेस के साथ योगोत्पाद यानी एडक्ट फॉर्म करता है या प्रोडक्ट फॉर्म करता है, राइट। तो बच्चों देखिए, यहां पर हम डिस्कस करेंगे कि जो हमने बात की hard and hard acids, you know, hard acid react with hard base and soft acid react with soft base, right. मैंने मेरे सेकंड लेक्चर में इस बात को डिस्कस किया था, मैं दो तीन बार इसको रिपीट भी कर चुका हूं कि किस तरह से ग्रुप ए के मेटल्स, राइट, ग्रुप ए के मेटल्स ग्रुप ए के लिगेंड्स के साथ, बच्चों मेटल्स यहां पर क्या हैं, एसिड्स जो कि इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करते हैं, और लिगेंड्स क्या हैं, इलेक्ट्रॉन डोनर। तो हम लिगेंड्स को क्या बोलते हैं, बेस, और इनको हमने किस तरह से बताया है, लुईस एसिड्स जो कि मेटल होती हैं इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करती हैं, और लुईस बेसिस जो कि लिगेंड्स होते हैं, और ये लिगेंड्स मेटल को इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं। सेकंड पार्ट मैंने बताया था इसका soft and soft, soft acid soft base, और इसको हमने किस तरह से बताया था कि ग्रुप बी के metals soft acids, group B के मेटल्स जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करते हैं Lewis acids, right, soft acids, और ग्रुप बी के लिगेंड्स। बच्चों सेकंड पार्ट मैं बार-बार इसको रिपीट कर रहा हूं क्योंकि यहां पर भी हम बात करेंगे hard hard and soft soft, तो उसी बात को हम यहां पर डिस्कस करेंगे। तो हमने देखा कि किस तरह से इनकी अंतरक्रिया, इंटर रिएक्शन होती है और जो प्रोडक्ट बनता है वो स्टेबल होता है। एक बात मैंने आपको और बताई थी कि, अ, पार्ट सेवंथ में, एट्थ में हमने देखा था कि किस तरह से कठोर कठोर के साथ और मृदु मृदु के साथ स्थायी होता है, राइट। और अगर हम बात करते हैं सॉफ्ट एंड हार्ड की या हार्ड एंड सॉफ्ट की, तो फिर हम कहते हैं उसको अनस्टेबल, राइट। और उसको हमने स्टेबिलिटी कांस्टेंट या फॉर्मेशन कांस्टेंट से समझाया था। बच्चों देखिए, यहां पर हार्डनेस एंड सॉफ्टनेस के लिए थ्योरीज जो हैं, तो बच्चों यहाँ थ्योरीज में पहला सिद्धांत है इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी, इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत कि जब hard acid and hard base के बीच में बॉन्ड बनते हैं तो उन बॉन्ड्स का नेचर कैसा होगा, राइट। उसी तरह से जब soft acid and soft base के बीच में, बच्चों सॉफ्ट एसिड जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है, एसिड इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है, बेस जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, तो यहां पर soft acid and soft base के बीच में, अ, किस तरह का बॉन्ड होगा, नेचर ऑफ बॉन्ड किस तरह का होगा, राइट। तो हम यहां पर इस नेचर ऑफ बॉन्ड को यहां पर एक्सप्लेन करेंगे। तो हम आज का टॉपिक हमारा है, इस सेशन में हम देखेंगे कठोरता व मृदुता के सिद्धांत, theories of softness and hardness. देखिए बच्चों, यहां पर first is the electronic theory. तो ये थ्योरी क्या बताती है कि इसके अनुसार कठोर कठोर, हार्ड हार्ड अंतरक्रिया में आयनिक बंधन होता है, राइट, जबकि सॉफ्ट सॉफ्ट अंतरक्रिया में कोवलेंट बॉन्ड होता है। तो ये सबसे पहली लाइन है, यहां पर मैंने लिखा है कि जैसा हमने कहा कि hard hard is stable, soft soft is stable, जबकि हार्ड सॉफ्ट इज अनस्टेबल, है ना, ये मैंने आपको अभी तक बताया था। और हम देखते क्या है यहां पर कि यदि hard acid and hard base, तो बॉन्ड की प्रोबेबिलिटी क्या है, is the nature of the bond is ionic bond, यहां पर आयनिक बंधन होगा। जबकि यदि हम सॉफ्ट एसिड और सॉफ्ट बेस की बात करते हैं तो जो इनके बीच में योगोत्पाद बनेगा, जो बॉन्ड फॉर्मेशन होगा, उत्पाद बनेगा बच्चों, स्टेबल होगा, और उसके बीच में होगा यहां पर कोवलेंट बॉन्ड। देखो बच्चों, हमने ग्रुप ए के मेटल्स की, तो देखिए छोटे आकार व उच्च धनावेश वाले आयन ग्रुप ए के हार्डनेस के साथ आयनिक बंध को प्राथमिकता देते हैं, राइट। देखिए बेटा बच्चों, मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, ग्रुप ए के मेटल्स, ग्रुप ए के मेटल्स का मतलब लुईस एसिड्स, ग्रुप ए के लुईस एसिड्स, इसको हम इस तरह से कह देते हैं, ग्रुप ए के लुईस एसिड्स जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करते हैं, ग्रुप ए के लिगेंड्स के साथ जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं, एक बेस की तरह एक्ट करते हैं। तो छोटे आकार व उच्च धनावेश वाले आयन ग्रुप ए के हार्ड बेसिस के साथ आयनिक बंध को प्राथमिकता देते हैं। और यदि हार्ड सॉफ्ट अंतरक्रिया होती है तो बने हुए उत्पाद अस्थायी होंगे। मैंने इस बात को बिल्कुल अच्छी तरह से क्लियर किया है कि hard hard, hard acid hard base, soft acid soft base, right. और अगर ये स्टेबल होगा, hard acid hard base, soft acid soft base, then उत्पाद स्टेबल होगा। लेकिन यदि हार्ड एसिड सॉफ्ट बेस और hard base soft acid, then unstable, जो उत्पाद बनेगा वो अस्थायी होगा। देखिए बच्चों, हार्डनेस और सॉफ्टनेस के संबंध को एक समीकरण से बताया। समीकरण क्या था? पी के ए बराबर माइनस लॉग के बराबर A X plus B Y plus C. यहां पर के क्या है बच्चों? This is the के, और ये के क्या है? मेटल लिगेंड कॉम्प्लेक्स के वियोजन के लिए साम्य स्थिरांक। बच्चों हमने कोई भी संकुल लिया, सपोज करिए हमने बी एफ थ्री एच लिया, या मैंने अभी इसके पहले वाले में लिया था are to S, इस तरह से बताया था मैंने कि are to S और इसको बताया था बी एफ थ्री, इस तरह से, और इसके बीच में बॉन्ड ब्रेक होता है और ये किसके साथ बॉन्ड बनाता है? ईथर के साथ, right. This is, this is thioether, right. तो यहां पर ये जो बॉन्ड ब्रेक होता है, तो देखिए बच्चों यहां पर के क्या है, जो ये इनके बीच में बॉन्ड ब्रेक होता है, राइट। तो के है मेटल लिगेंड कॉम्प्लेक्स के वियोजन के लिए साम्य स्थिरांक, राइट। यहां पर एक्स और वाई ये मेटल के लिए पैरामीटर्स हैं और ए और बी लिगेंड्स के लिए पैरामीटर हैं। बच्चों ये जो पैरामीटर्स हैं इनकी लिस्ट मैंने लेक्चर में नहीं डाली है क्योंकि इनकी जो टेबल है, लिस्ट है, वो काफ़ी लंबी है, वो आप लोग बुक में से देखेंगे। यहां पर मैंने देखा है मुश्किल से चार या पांच एग्जाम्पल्स को पिछले दस बारह सालों में रिपीट किया है, तो बहुत ज़्यादा पैरामीटर्स भी आपको याद यहां पर नहीं करने हैं। ये जो इक्वेशन है, इस इक्वेशन में A X plus B Y plus C, तो बच्चों यहां पर एक्स और वाई ये पैरामीटर किसके लिए हैं? मेटल के लिए, और ए एंड बी ये पैरामीटर्स बच्चों हैं लिगेंड्स के लिए, राइट। और सी यहां पर क्या है बच्चों? सी is a constant जो लिगेंड के साथ प्रयुक्त किए जाते हैं। बच्चों ये जो वैल्यूज हैं, जैसा मैंने आपको कहा, ये वैल्यूज आपको बुक में से देखनी है, कोई भी ऑथर की बुक आप देख लीजिए, उनमें आपको ये वैल्यूज मिल जाएंगी। और मैंने पिछले सालों को क्वेश्चन पेपर्स को देखा है तो मुश्किल से चार या पांच एग्जाम्पल्स को उसमें इंक्लूड किया है, तो आप भी पांच छह से ज़्यादा वैल्यूज याद नहीं करनी है। तो बच्चों देखिए, यहां पर C is a constant value और ये कांस्टेंट वैल्यू जो लिगेंड्स के साथ प्रयुक्त किए जाते हैं, and this is the important point. जैसा मैंने आपको बताया कि यहां पर एक्स वाई ये मेटल के पैरामीटर्स हैं और ए बी ये लिगेंड्स के पैरामीटर्स हैं, और इन वैल्यूज को आपको टेबल में देखना है। और बच्चों देखिए, टेबल के अंदर हार्ड एसिड्स के लिए वाई का मान 2.8 से ज्यादा होगा, राइट, और सॉफ्ट एसिड्स के लिए वाई का मान 3.2 से ज्यादा होगा, राइट। और बच्चों यहां पर बात अगर हम करें कि इनके बीच के बॉर्डर लाइन एसिड्स की बात करें, जैसे हम बात कर रहे थे B H three, B F three, है ना, कि अगर हम बोरोन, बोरोन क्या होता है, बॉर्डर लाइन एलिमेंट, और इस बोरोन के साथ जो लगे हुए सब्स्टिट्यूएंट एटम हैं, हमने बी एच थ्री की बात करी तो ये क्या हो गया, सॉफ्ट एसिड। बच्चों बोरोन की नेचर कैसी है, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करने की, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है, राइट। तो B H three is the soft acid, और यदि हम हाइड्रोजन की जगह फ्लोरीन लगा दें, बी एफ थ्री कर दें, तो क्या हो जाएगा, it's a strong acid, क्योंकि फ्लोरीन कैसा है यहां पर, इलेक्ट्रॉन अट्रैक्टिंग ग्रुप है, है ना, तो बोरोन को तुरंत इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत होगी, तो it act as a strong acid. तो बच्चों यहां पर बोरोन क्या होता है, बॉर्डर लाइन एलिमेंट, है ना, और यहां पर बॉर्डर लाइन एसिड्स के लिए वैल्यू क्या होती है, 2.8 से 3.2 के बीच। तो ये इंपॉर्टेंट बात है। मैंने आपको ये बताया है कि जो एक्स और Y and A and B ligands के लिए ये वैल्यूज आपको अपनी सिलेबस की कोई भी किताब उसमें से आपको देखनी है, और ये मैंने आपको रेंज बता दी है कि इस रेंज के अंदर कि यहां पर हार्ड एसिड्स के लिए Y का मान 2.8 से ज्यादा और सॉफ्ट एसिड्स के लिए Y का मान 3.2 से ज्यादा, राइट, और बॉर्डर लाइन एसिड्स के लिए इन दोनों के बीच का 2.8 से 3.2 के बीच में ये मान होंगे। तो यहां पर X को कठोरता का माप माना जा सकता है और इसके द्वारा निर्धारित क्रम विलियमसन संकुलों के स्थायित्व स्थिरांक के अनुरूप होते हैं। बच्चों ये भी, अम, हम जो, अ, कॉम्प्लेक्स रिएक्शंस होती हैं डे, डे एंड सेल्विन की बुक में, मदन तुली मलिक की किताब के अंदर इसका डिस्कशन है, विलियमसन, अ, स्टेबिलिटी कॉम्प्लेक्सेस, राइट। तो इनके अनुरूप ये वैल्यूज होती हैं। और देखिए बच्चों यहाँ पर हम देखेंगे कि किस तरह से फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज में जो प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट्स है, तो फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज में हम देखते हैं M E, this is M N F E C O N I C U. हम देखेंगे बच्चों E C C, we start from 25, atomic number 25, 26, 27, 28 and 29, है ना। इन, इन सबके अंदर plus two oxidation state, right. This is, you know, M N two plus is less than F E two plus is less than C O two plus is less than N I two plus is less than C U second, right. तो बच्चों ये हमने ये देखा कि किस तरह से hard hard and soft soft acid bases के बीच में इंटरेक्शन होती है और इसके बीच में किस प्रकार के बॉन्ड्स होंगे उसके डिस्कशन को हमने यहां पर किया। और इस डिस्कशन को हमने किस सिद्धांत में पढ़ा, इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी के अंदर, राइट। अब हम बच्चों यहां पर देखते हैं pi bonding concept, pi bonding theory. तो देखिए पाई बॉन्डिंग थ्योरी को सॉफ्ट सॉफ्ट कॉम्प्लेक्सेस के बीच बंधन की व्याख्या करने में प्रयुक्त किया जाता है। ये बात हमने यहां पर शुरू में क्लियर कर दी है कि जो पाई बॉन्डिंग थ्योरी है, इस थ्योरी को हम किस तरह के कॉम्प्लेक्सेस की, अ, जो उत्पाद हैं उनकी हम व्याख्या करेंगे। यहां पर सॉफ्ट एसिड सॉफ्ट बेस, इस तरह के इनके बीच में जो बॉन्डिंग होगा उसको ये पाई बॉन्डिंग कंसेप्ट एक्सप्लेन करता है। तो इस सिद्धांत से सॉफ्ट एसिड्स में ढीले बंधे हुए डी कक्षक इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। बेटा सॉफ्ट एसिड्स का मतलब क्या हुआ? यहां पर सॉफ्ट एसिड्स का मतलब हुआ जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करते हैं, राइट। और यहां पर ये कौन सी मेटल होंगी? सॉफ्ट एसिड्स में यहां पर कौन सी मेटल, डी कक्षक ट्रांजिशन मेटल्स जो कि पोस्ट ट्रांजिशन मेटल हैं, C F E C O N I C U, जो बाद वाली हैं, जिन्हें हम, अ, सामान्यतः कह देते हैं, अ, जो, जो, जो प्रारंभिक हैं, जो बिगिनिंग में आती हैं उनको हम लाइट मेटल्स कह देते हैं, और जो बाद में आती हैं उनको हम हैवी मेटल्स बोल देते हैं, राइट। तो यहां पर हम बात कर रहे हैं कि सॉफ्ट एसिड्स जिनमें डी कक्षक में उपस्थित इलेक्ट्रॉन्स लूज इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जो उपयुक्त लिगेंड्स के साथ पाई बॉन्डिंग करके कॉम्प्लेक्सेस बनाते हैं, right. So this is the example. यहां पर है फास्फोरस, आर्सेनिक, सल्फर, आयोडीन। ये बच्चों किसके एग्जांपल्स हैं? लिगेंड्स के एग्जांपल है, राइट। तो इस तरह से हम देखते हैं पाई बॉन्डिंग थ्योरी किस प्रकार soft acid and soft base, only soft acid and soft, soft base, है ना, इनके कॉम्प्लेक्सेस के बीच जो बॉन्डिंग होती है उसको समझाती है। अब देखिए यहां पर एक और सिद्धांत है, this is the Pitzer's theory. Pitzer का सिद्धांत बच्चों, पिट्जर का सिद्धांत मैंने बीएससी पार्ट फर्स्ट में कोवेलेंट बॉन्ड के अंदर वंडरवाल फोर्सेस में इसको एक्सप्लेन किया है, है ना। क्योंकि पिट्जर्स थ्योरी क्या है, हम पढ़ते हैं कि लंदन एंड वंडरवाल्स बलों का सिद्धांत है। ये पिट्जर्स सिद्धांत मैं आपको इसलिए याद दिला रहा हूं क्योंकि बच्चे अक्सर थर्ड ईयर में देखते हैं ये सिद्धांत कहां से आ गया। तो ये सिद्धांत आपका ट्वेल्थ क्लास में भी आपने पढ़ा है और इसको आपने बीएससी पार्ट फर्स्ट के अंदर वीक फोर्सेस में hydrogen forces, van der Waals forces, metallic forces, तो वंडरवाल फोर्सेस के अंदर हम पढ़ते हैं London, you know this Pitzer सिद्धांत, और ये वंडरवाल फोर्सेस के सिद्धांत है। बच्चों ये इस बात की व्याख्या करता है, इस बात को समझाता है कि अंतरक्रिया करने वाले सॉफ्ट सॉफ्ट ग्रुप्स के मध्य बल अंतरक्रिया करने वाले समूह की ध्रुवता के गुणनफल पर निर्भर करते हैं। तो बच्चों यहां पर चीज क्या होती है कि सॉफ्ट बेस की ध्रुवता के मान, देखो पिट्जर का सिद्धांत क्या हो रहा है कि धनायन, धनायन का मतलब एसिड, लुईस एसिड, और ऋणायन का मतलब इलेक्ट्रॉन देने वाला लुईस बेस। तो ये कितने विकृत होते हैं, कितने पोलराइज्ड होते हैं, राइट। तो बच्चों यहां पर सॉफ्ट एसिड अगर होगा तो उसका आकार बड़ा होगा, और जितना आकार बड़ा होगा वो आसानी से पोलराइज्ड होगा। अगर बेस की बात हम करेंगे, राइट, तो यहां पर बे, तो ये बच्चों यहां पर ये जो सिद्धांत है पिट्जर्स थ्योरी, ये किस बात पर बेस्ड है? एसिड और बेस की ध्रुवता के ऊपर कि इनका कितना पोलराइजेशन होता है। बच्चों ये, अ, हमारा Hardness and softness theories, ये लेक्चर एक ही लेक्चर काफ़ी है इसके लिए, ये यहाँ पर समाप्त होती है। और मैंने क्वेश्चन पेपर्स में भी देखा है कि इस पर शॉर्ट नोट पूछा गया है तीन चार बार। पिछले दस सालों के मैंने क्वेश्चन पेपर्स देखे हैं, अलग-अलग विश्वविद्यालय, राजस्थान में जो अलग-अलग विश्वविद्यालय हैं उनके मैंने क्वेश्चन पेपर्स देखे हैं और उनके अंदर ये शॉर्ट नोट पूछा हुआ है कि, अ, अ, थ्यो-, अ, कठोरता और मृदुता के सिद्धांत पर टिप्पणी लिखिए। तो ये बच्चों यहाँ पर सफिशिएंट मैटर है। और एक बात मैं वापस एक बार रिपीट कर दूं कि बच्चों यहाँ पर जो एग्जाम्पल्स हैं, ये जो X Y and A B, X Y क्या पैरामीटर इंडिकेट कर रहा है मेटल के लिए, और ए बी पैरामीटर किसके लिए इंडिकेट कर रहे हैं, लिगेंड्स के लिए। तो बच्चों इनके मुश्किल से चार या पांच एग्जाम्पल, इससे ज़्यादा नहीं है एग्जाम्स के अंदर पूछे हुए। तो उतनी ही वैल्यूज़ आपको याद करनी है और इनकी values X Y and A B, in parameter की वैल्यूज़ को आपको बुक में से देखना है, क्योंकि सारी वैल्यूज़ याद करना पॉसिबल नहीं है। और अगर क्वेश्चन पेपर में भी इसके बारे में पूछते हैं, इस इक्वेशन के बारे में कोई सवाल, तो वहां पर आपको एक्स वाई और ए बी इन पैरामीटर्स की वैल्यू को वहां पर दिया जाएगा, राइट। तो मुझे उम्मीद है कि अपन ने जो अभी पढ़ा है कि किस तरह के सिद्धांत से हम hard hard and soft soft acid bases को समझाते हैं, आपको ये टॉपिक समझ में आएगा। तो that's all in this lecture, thank you.